hello friends, मैं रेनू आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने channel Renu the kitchen channel पे। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, सर्दियाँ चालू हो चुकी हैं। सर्दियों में बाजरे की रोटी सभी को बहुत पसंद आती है और बाजरा काफ़ी फ़ायदेमंद भी होता है। तो दोस्तों, जैसे कि कोई कोई बाजरे की रोटी नहीं बना पाता, कोई कोई किसी किसी की फट जाती है, तो मैं आज वही टिप बताऊंगी जिससे बाजरे की रोटी बिल्कुल परफेक्ट बनेगी और फटेगी भी नहीं और बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो चलिए बनाते हैं बाजरे की रोटी। तो चलिए दोस्तों, बनाते हैं बाजरे की रोटी, बनाना स्टार्ट करते हैं। उसके लिए मैंने एक प्लेट ले ली है। अब उसमें हम लेंगे बाजरे का आटा। यहाँ पे बाजरे का आटा ले लिया है मैंने। और अगर आप सभी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्यों आप सभी को मेरे चैनल पे अच्छी रेसिपियाँ देखने को मिलेंगी। और बेल आइकन बटन क्लिक करना ना भूलिएगा दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए हमने बाजरे का आटा ले लिया है। अब इसमें मैं थोड़ा सा डालूंगी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। यहाँ पे अगर आप चाहें तो डालें, ना चाहें तो नमक ना डालें। और इसमें मैंने पानी डाल दिया है। पानी एकदम हमें नहीं डालना है, बाजरे का आटा है, क्यों एकदम से इकट्ठा पानी डाल देंगे तो बाजरे का आटा गीला हो जाएगा और ढंग से नहीं गुथेगा। इसलिए हमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल लेना है हाथ पे ऐसे, और ऐसे धीरे धीरे इसको गूँथना है। बाजरे का आटा भी दोस्तों बहुत तरीके से मारना पड़ता है, तभी हमारी रोटी बाजरे की परफेक्ट बनती है। तो इसको थोड़ा थोड़ा पानी लेके हम इस तरीके से आटे को गूँथेंगे। ये देखिए आपको दिख रहा होगा, इस तरीके से हमें बाजरे की रोटी गूँथनी है। बाजरे की रोटी दोस्तों चने की भाजी हो या गुड़ से हो या किसी भी सब्जी से खाइए, काफ़ी अच्छी लगती है। गर्मा गर्म इसको खाइए, बहुत टेस्टी लगती है। मैंने सोचा क्यों ना आज मैं बाजरे की रोटी का वीडियो आप लोगों के संग शेयर करूं, जिससे आप भी बनाएं और आपकी भी ना फटे और बिल्कुल परफेक्ट बने। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, जो ये आटा हमारा इस तरीके से गुथ जाए तो इस तरीके से हमें हाथ से आटे को करना है। और जितना हम इसको अच्छा करेंगे इस तरीके से, उतने ही आटे में लोच आएगी। लोच आएगी तभी हमारा जो बाजरे की रोटी हम बनाएंगे तो फटेगी नहीं। तो इस तरीके से इसको कम से कम हम थोड़ी देर तक आटे को इस तरीके से करेंगे, जिससे हमारे आटे में लोच आएगी और बढ़िया हमारी रोटी बनके रेडी होगी। तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा पानी और छींटे लिए हैं पानी के, ज़्यादा नहीं, वरना आटा हमारा गीला हो जाएगा। अब इस तरीके से हमें करना है, जैसा कि मैंने बताया, इससे हमारे आटे में लोच आएगी और बढ़िया हमारी रोटी बनके रेडी होगी और फटेगी भी नहीं। तो यही बाज बाजरे की रोटी का एक टिप है दोस्तों। इसी तरीके से हमें आटा मारना पड़ता है, गूँथना पड़ता है, तभी हमारी रोटी बाजरे की परफेक्ट बनती है और बिल्कुल फटती नहीं है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम कितनी देर तक इसको कर रहे हैं। ऐसे ही आप भी आटा गूँथिएगा तो आपकी भी नहीं फटेगी। अब देखिए इसकी हम कर लेंगे लोई इस तरीके से।
एक एक टिप देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप ना कीजिएगा, वरना आपकी बाजरे की रोटी परफेक्ट नहीं बनेगी। अब देखिए, अब हम हथेलियों में देखिए पानी लगा लेंगे दोनों हाथों में इस तरीके से, और लोई लेके हम इस तरीके से पहले इसको उंगलियों की सहायता से इस तरीके से एक तरफ हथेली पर रखनी है और एक हाथ से उंगलियों में, तो इस तरीके से हमें बीच में दबाना है। और ये देखिए फिर से मैंने हाथों में ये पानी लगा लिया है और इसको इस तरीके से हम बना रहे हैं। ये देखिए इस तरीके से बनाना है। तो देखिए धीरे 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 इसको हम इस तरीके से बनाएंगे। ये देखिए हमारी बाजरे की रोटी बनके रेडी हो रही है बिल्कुल परफेक्ट तरीके से। आप भी देख रहे होंगे हमारी बाजरे की रोटी बिल्कुल नहीं फट रही है। और इस देखिए तवा पे डाल दी है, तवा मैंने पहले से गर्म होने रख दिया था। देखिए दोस्तों बाजरे की रोटी आपको भी दिख रहा होगा, कहीं से भी हमारी बाजरे की रोटी नहीं फटी है। तो कितना परफेक्ट हमारी रोटी बनके रेडी हो चुकी है। तो मेन चीज़ इसकी आटा गूँथना होता है दोस्तों। अगर आप आटा जितना अच्छा गूँथेंगे उतनी ही बढ़िया लोच आएगा आटे में और उतनी बढ़िया हमारी रोटी बनेगी। अब इसको डायरेक्ट क्या होता है, बाजरे की रोटी को हम डायरेक्ट नहीं उठाते हैं, डायरेक्ट उठाते हैं तो वो टूट जाती है, इसलिए हम इसको नाइफ़ की सहायता से पहले इस तरीके से तवे पे छुटा लेंगे। इस तरीके से देखिए पहले हम नाइफ़ की सहायता से छुटा रहे हैं बाजरे की रोटी को, क्यों बाजरे की रोटी चिपक जाती है तवे से। अब इसको हम पलट देंगे और धीमी आंच पे बनाना है दोस्तों इसको। बाजरे की रोटी है इसलिए हाथ से बनाई है, तो इसको हमें धीमी आंच पे इसको सेकना है और धीमी आंच पे हम इसको पकाएंगे तवे पे भी। देखिए नाइफ़ की सहायता से दूसरी तरफ भी हमने देख लिया है कि ये पक गई है कि नहीं, तो ये पक चुकी है। अब हम तवे इस पे गैस पे सेकेंगे इसको। ये देखिए हर तरफ से इसको अच्छे से सेक लेंगे, जिससे हमारी बाजरे की रोटी बढ़िया बन के रेडी हो। ये देखिए कितनी बढ़िया फूल रही है हमारी बाजरे की रोटी, आप भी देख रहे होंगे बहुत ही बढ़िया बाजरे की रोटी की खुशबू भी बहुत बढ़िया आ रही है दोस्तों। ये देखिए परफेक्ट हमारी बाजरे की रोटी बन के रेडी हो चुकी है। इसको हम चारों तरफ अच्छी तरीके से सेक लेंगे, जिससे कहीं से भी ये कच्ची ना रह जाए। देखिए आप भी अपने घर पे इसी तरीके से ज़रूर बनाइएगा, बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। जिस टिप से मैंने आपको बताया है। ये देखिए खाने के लिए तैयार है, सर्व हो चुकी है बाजरे की रोटी। गर्मा गर्म इस पे लगाइए बढ़िया सा घी और खाने के लिए रेडी है। दोस्तों अगर आप सभी को मेरा ये वीडियो पसंद आ गया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा शेयर ज़रूर करें और ऐसे ही मुझे कमेंट करके बताते रहें कि आप सभी को मेरी ये रेसिपियाँ कैसी लगती हैं। धन्यवाद दोस्तों, फिर से मिलते हैं हम सभी नेक्स्ट वीडियो में।